हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का मेरे और एक नए ब्लॉग में। तो आज हमारे मेरे ससुराल में फूल यात्रा का mela है, तो आज हम वहाँ पर जा रहे हैं और हमारे बच्चे भी तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं। तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। आपको मैं आज अपने यहाँ का mela दिखाती हूँ। और आज का मौसम आप देख सकते हैं हमारे यहाँ का, थोड़े थोड़े बादल छाए हुए हैं और ऊपर के पहाड़ों में बर्फ़ पड़ चुकी है। आज थोड़ी ठंड है यहाँ पर।
तो फाइनली हम निकल चुके हैं घर से mele me जाने के लिए। और ये जो आप नदी देख रहे हैं चिनाब नदी है। और जो ये रास्ता नीचे दिखाई दे रहा है ये चंबा के लिए जाता है यहाँ से साँच पास का होकर। और आज हम पैदल ही निकले थे घर से, हमें कोई गाड़ी वगैरह नहीं मिली और अगर मिली भी तो वो फुल थी बहुत। तो आप सभी देख सकते हैं हमारे बच्चे भी, ये मेरी ननंद की लड़की थी हमारे साथ आई हुई, और मेरे हस्बैंड जो थे वो फूल यात्रा के फूल यात्रा जो होती है उसमें गए हुए थे, तो वो हमें वहीं पर मिलेंगे mele में। तो फूल यात्रा की आपको मैं वीडियो अलग से बनाकर दिखाऊंगी। तो अभी हम पहुंच चुके हैं बस स्टैंड पर, बस स्टैंड में पहुंच चुके हैं अब हम। थोड़ी थोड़ी धूप भी थी और फाइनल हम यहाँ पर आ चुके हैं। सामने से लोग mele से आ रहे हैं, आप सब देख सकते हैं यहाँ पर mele से लोग आ और जा रहे हैं। आज इतना रश नहीं था यहाँ पर क्योंकि आज थोड़ा मौसम ठंडा था, जिस वजह से यहाँ पर आज ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं थी। और ज़्यादातर लोग फूल यात्रा के फूल यात्रा जो होती है उसमें गए हुए थे, इसलिए आज mele में खासकर लोग नहीं थे। आज पहला दिन था mele का। आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर मुझसे बोलने में कोई गलती हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर छोटी-छोटी दुकानें लगाई हुई है दुकानदारों ने, और यहाँ पर ज़्यादातर आप सभी को गर्म कपड़े ही देखने को मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर ठंड बहुत बढ़ जाती है अक्टूबर के महीने से, और नवंबर से बर्फ़ पड़नी स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ का जो तापमान है वो माइनस में माइनस में चला जाता है।
तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पर मेकअप का सामान है और ये टॉवल्स वगैरह शॉल्स की ज़्यादातर यहाँ पर आपको गर्म कपड़ों की दुकानें मिलेंगी देखने को। यहाँ का जो mela है वो बिल्कुल शांत होता है, ज़्यादा शोर शराबा नहीं है यहाँ पर, यहाँ आप सभी देख सकते हैं। और गिने चुने ही लोग आए हुए हैं आज, क्योंकि यहाँ पर ठंड थी आज और हवा चली हुई थी ठंडी बहुत ज़्यादा। आप सब देख सकते हैं यहाँ पर बच्चों से लगाकर बड़ों के सबके कपड़े थे यहाँ पर दुकानों में, यहाँ आप सब देख सकते हैं। और लोग खरीदारी भी कर रहे थे। यहाँ पर जो है बड़े-बड़े झूले वगैरह या फिर और भी जो mele me जो लगते हैं वो नहीं थे, क्योंकि यहाँ पर जो है कंडीशनल ही जगह होती है, इतना एरिया नहीं होता है इन सब चीज़ों के लिए। और यहाँ पर मैंने भी कुछ सामान देखा अपने लिए, क्योंकि अभी करवा चौथ भी आ रहा है तो उसके लिए भी मैंने थोड़ा बहुत सामान ख़रीदा अपने लिए, शॉपिंग की थोड़ी बहुत, पायल की जोड़ी ली और चूड़ी ली, थोड़ा बहुत और भी सामान ख़रीदा। इस बार ठीक था यहाँ पर सामान और दुकानें भी अच्छी लगी हुई थी। पिछली बार इतना रश नहीं था और ना ही इतनी दुकानें थी लगी हुई, और इस बार अच्छी दुकानें थी यहाँ पर और सामान भी अच्छा था इस बार। तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पर मुझे पायल बहुत अच्छी लगी। आप सभी कमेंट करके बताना आप सभी को कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर अच्छी लगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, कूद रहे हैं इसके ऊपर। और हमारे पतिदेव भी आ चुके थे, तो बच्चे खूब इंजॉय कर रहे थे और इन्होंने अभी अपने लिए खूब सारे खिलौने खरीदे। देख सकते हैं आप सभी, ये मेरे बेटे ने अपने लिए सामान खरीदा क्योंकि इसको खिलौनों का खूब शौक है। ये बोलता है कि मुझे ये भी चाहिए और वो भी चाहिए, सभी खिलौने इसको चाहिए, क्योंकि यहाँ पर mela जो है एक साल में एक बार ही आता है और ये तीन चार दिन के लिए ही लगता है यहाँ पर। फिर दुकानदार यहाँ से चले जाते हैं दुकानदार। तो हमने किचन के लिए भी थोड़ा सामान ख़रीदा यहाँ से।
अभी हम आ चुके थे जलेबी की दुकान में जलेबी ख़रीदने के लिए। यहाँ से हमने जलेबी ख़रीदी गर्मा गर्म, और क्योंकि हमें यहाँ से अभी निकलना था क्योंकि मौसम ख़राब हो चुका था काफ़ी, हल्की हल्की बूंदाबांदी भी शुरू हो चुकी थी, ठंड हो चुकी थी काफ़ी और ठंडी हवा भी चल रही थी काफ़ी यहाँ पर। तो जलेबी ख़रीदने के बाद फाइनली हम यहाँ से निकल पड़े घर के लिए, आप सभी देख सकते हैं। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ज़रूर।
गाइस फाइनली अब हम घर पे आ चुके हैं और अब और भी वहाँ पर जो गए हुए थे वो सब भी वहाँ से आ चुके हैं। तो आप सभी को मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।